Hello everyone, easy physics by nk channel पर आपका एक बार फिर स्वागत है। अपन ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स में चैप्टर नंबर दो आज अपन पढ़ रहे हैं और उस चैप्टर का एक एग्जाम्पल जो पिछले टॉपिक के बाद में रह गया था, एग्जाम्पल नंबर 2.5। ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर ये जो पिछला एग्जाम्पल आप लोगों ने 2.4 पढ़ा था उसी के फंडामेंटल के ऊपर बेस्ड है। तो सबसे पहले अपन इस क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि आपके पास एक गोला है, तो ये मान लीजिए हमारे पा, मेरे पास एक स्पेयर है, एक गोला है और इस गोले की जो त्रिज्या दे रखी है वो रेडियस आपके पास कैपिटल आर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसके अंदर ये गोले का मैं एक एक्स बना देता हूँ यहाँ पर। इस एक्स के ऊपर एक वलय और रखी हुई है और वलय जो है उस वलय की त्रिज्या है वो भी आपकी कैपिटल आर ही है। तो वलय को अपन कुछ इस तरीके से शो करेंगे। वलय की जो रेडियस है वो आपके पास कैपिटल आर दे रखी है। इसके बाद में सवाल कह रहा है कि वलय का केंद्र ओ और गोले का केंद्र ओ डैश, इन दोनों के जो बीच की दूरी है, दोनों के जो केंद्र हैं वो एक ही एक्स के ऊपर हैं, पर इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो आपके पास कह रहा है कि आर अंडर रूट थ्री है। तो इस प्रकार का कोई कॉन्फ़िगरेशन आपको दे रखा है। इस प्रश्न को समझना पहले बहुत जरूरी है। अब सवाल ये कह रहा है कि यदि आप इस वलय को क्यू आवेश दे दें, इस वलय को आप प्लस क्यू आवेश दे दें, तो इस वलय के प्लस क्यू आवेश के कारण इसके चारों तरफ क्या उत्पन्न हो जाएगा? विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। और इससे पहले वाले एग्जाम्पल नंबर 2.4 में आपने पढ़ा है कि वलय को आवेशित करने पर उसके एक्स के ऊपर कुछ दूरी के ऊपर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का एक फॉर्मूला आपने पढ़ा है। तो कहने का मतलब इस वलय के चारों तरफ क्या उत्पन्न हो जाएगा? विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाएगा। अब सवाल ये कह रहा है कि ये जो गोला है इस गोले को भी आप क्यू आवेश से आवेशित कर दें, तो जब आप इस गोले को क्यू आवेश से आवेशित करेंगे तो गोला क्या है, वो सिमेट्रिक है। सिमेट्रिक मतलब समान रूप से बना हुआ है, हर इसके केंद्र से हर बिंदु के ऊपर बराबर आवेश है। तो यहाँ पे एक अपन फंडामेंटल अप्लाई करेंगे, वो ये होगा कि इस पूरे गोले का जो आवेश क्यू है उस क्यू आवेश को आप इसके केंद्र बिंदु ओ डैश के ऊपर बिंदु आवेश के रूप में मान सकते हो, ठीक है। अब क्वेश्चन में आपसे पूछना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि ये भी पॉजिटिव चार्ज है, ये भी पॉजिटिव चार्ज है, तो इन दोनों के बीच में लगने वाला जो विद्युत बल है उसकी वैल्यू कितनी आएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहली नज़र में जब अपन इस क्वेश्चन को देखते हैं तो अपने को ऐसा लगता है कि दो आवेश दे रखे हैं, उनके बीच की दूरियां दे रखी हैं, तो क्यों ना अपन कूलाम का नियम लगा दें। लेकिन यहाँ पे कूलाम का नियम अप्लाई नहीं होगा।
सवाल कह रहा है कि दोनों के बीच में बल कितना लगेगा। तो अभी तक आप लोगों ने ये जो पढ़ा है कि वलय के चारों तरफ विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा और उस विद्युत क्षेत्र में आपने बिंदु आवेश क्यों रखा हुआ है, तो कहने का मतलब आप लोगों को आइडिया लग गया होगा कि कौन सा फॉर्मूला अपन काम में लेंगे। तो यहाँ पे फॉर्मूला हो जाएगा F is equals to Q E. Q है इस गोले का आवेश जो इसके केंद्र बिंदु के ऊपर मान सकते हैं, और E है वो इस वलय के कारण इसके अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। तो वलय के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो जाएगी, इसका फॉर्मूला आपने पढ़ा है, वलय के अक्ष पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इसका फॉर्मूला आप लोगों ने पिछले एग्जाम्पल में बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा है। कितना होता है, E this is equals to K Q X upon R square plus X square की power three by two. X क्या है, आपने जो टॉपिक पढ़ा था उसमें आपने पढ़ा था कि ये वलय है आपके पास जिसकी त्रिज्या कैपिटल आर है, और इस वलय के केंद्र के ऊपर एक्स के ऊपर केंद्र से एक्स दूरी पर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी थी। आपने दोनों तरफ दो सेगमेंट लिए थे। इससे पिछले वीडियो को अगर आप देख करके इस टॉपिक का जो फंडामेंटल है, इसके जो रिजल्ट्स हैं वो अच्छे तरीके से आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का ये फॉर्मूला आया था। इसके बाद में आपने एक केस अप्लाई किया था कि जो आर है वो बहुत छोटा है एक्स की तुलना में, तो ये नोट आपके क्वेश्चन में डला हुआ था। पर यहाँ पर अगर अपन तुलना करें कि ये जो दूरी आर अंडर रूट थ्री है और दूरी आर है, ये दोनों एक दूसरे के अप्रोक्सीमेट इक्वल से हैं, नेग्लिजिबल नहीं है, तो इसलिए अपन इन दोनों को नेग्लेक्ट मान करके इसके आगे वाला फॉर्मूला यूज नहीं करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि आपको ये वाला फॉर्मूला यहाँ पे तैयार होना चाहिए, समझ में आना चाहिए। अब आप एक्स की दूरी कितनी है, यानी इस वलय के केंद्र से कितनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र चाहते हो। आपने ये बात पता कर ली कि इस गोले का जो आवेश है वो इसके केंद्र पे रखा हुआ है, तो इसके केंद्र की वलय के केंद्र से कितनी दूरी है, और वो दूरी आपको क्वेश्चन में आर रूट थ्री दे रखी है। तो इस फॉर्मूले में अपन ने उस दूरी को किससे लिखा हुआ है, एक्स से लिखा हुआ है। तो क्यों ना अपन इस एक्स की जगह आर रूट थ्री जो वैल्यू है वो अपन यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। तो अपन लिखेंगे चूंकि x is equals to R root three, तो अब आप आर रूट थ्री की वैल्यू यहाँ पे अप्लाई कर दें, तो ई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ई हो जाएगा K Q R root three upon R का स्क्वायर प्लस आर रूट थ्री का होल स्क्वायर करो तो रूट थ्री का स्क्वायर तो हो गया थ्री और आर का स्क्वायर हो गया आर स्क्वायर, और इसकी पावर क्या चल रही है थ्री बाई टू। चलिए आगे दोबारा लिखते हैं, K Q R root three upon तीन आर स्क्वायर प्लस एक आर स्क्वायर कितना हो गया फोर आर स्क्वायर।
Four R square power three by two. Again दोबारा लिखते हैं K Q R root three upon, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, टू आर का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, यानी जो फोर है उसको अपन टू के स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं। तो टोटल वैल्यू हो जाएगी टू आर का होल स्क्वायर, और वो जो होल स्क्वायर है वो बटा की पावर टू से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो फाइनली आपके पास यहाँ पे रह जाएगा शेष टू आर की पावर थ्री। दोबारा आप इसको सॉल्व कर लें तो ई इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, K Q R root three upon two R का होल क्यूब सॉल्व करो, टू का होल क्यूब एट हो गया और आर की पावर क्यूब हो गई। यहाँ से आप इस आर की पावर को यहाँ से कैंसिल करेंगे तो आपके पास वैल्यू हो जाएगी K Q root three upon eight R square. तो ये आपके पास ई की वैल्यू आ जाती है। इसलिए गोले एवं वलय के मध्य विद्युत बल कितना हो जाएगा, क्या फॉर्मूला अप्लाई करेंगे अपन, F is equals to Q E, Q की वैल्यू आपके पास क्यू ई दे रखी है तो वो वैल्यू आप यहाँ पे डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। तो कितना हो जाएगा के, ये होगा क्यू का square under root three upon eight R square, eight R square, this is the answer. तो इस तरीके से पहले आपको इस क्वेश्चन को अच्छे तरीके से समझना है और उसके बाद में इसे सॉल्व करना है। धन्यवाद। तो अभी तक अपन ने जो टॉपिक पढ़े हैं उन टॉपिकों से रिलेटेड विद्युत क्षेत्र ज्ञात करने का जो फंडामेंटल अपन ने क्लियर किया है उसके आधार पर दो सवाल हैं, उन दोनों सवालों को आपको सॉल्व करना है और इनके जो आंसर हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में लिखना है। पहला क्वेश्चन है कि किसी बिंदु ए, एक बिंदु ए है जिसका निर्देशांक आपको मीटर में under root two zero one दे रखा है, मीटर में है, पर माइनस बीस माइक्रोकूलम का आवेश है वो रखा हुआ है पॉइंट ए पर। और दूसरा बिंदु बी है जिसके निर्देशांक जीरो वन टू है, उसके ऊपर आपको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी षटभुज, यहाँ पे ये सम षटभुज है, किसी सम षटभुज के प्रत्येक शीर्ष के ऊपर समान आवेश प्लस क्यू रखा हुआ है, तो इसके केंद्र के ऊपर विद्युत क्षेत्र की वैल्यू कितनी आएगी। ये दोनों क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। अगर आपको इसमें प्रॉब्लम आती है तो आप इससे प्रीवियस जो वीडियोस हमारे चैनल पे दिए गए हैं उनको देख करके आप इनको सॉल्व करें। प्लीज़ आप इनके आंसर हैं वो हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। धन्यवाद। अगर आपने हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि हमें थोड़ा मोटिवेशन मिल सके, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद।